नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सिलसिला बाजारों का में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और आज हफ्ते का आखिरी कारोबारी दिन है, शुक्रवार का दिन है। चर्चा होने जा रही है एक बार फिर से यहाँ पे कमोडिटी बाजार के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं agri कमोडिटीज की। जान लेते हैं रूपा जी से कि आज agri कमोडिटीज का बाजार कैसा देखने को मिल सकता है। रूपा जी, agri कमोडिटीज में सबसे पहले कैसे सीड पे बात करना चाहूंगा आपसे। बीते सत्र में हमने कैसे सीड की कीमतों को 6600 का हाई लगाते हुए देखा था। हालांकि आज देख रहे हैं कि 6400 के लेवल्स पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। 6500 पर या फिर 6600 के लेवल्स पर वहां पे सस्टेन नहीं हो पाया है। आपको क्या लगता है कि आने वाला कारोबारी सप्ताह कैसे सीड में 6500 के लेवल्स पर सस्टेनेबिलिटी देखने को मिल पाएगी?
देखिए बिल्कुल अखिलेश, अभी सस्टेनेबिलिटी इसमें आती हुई दिखाई देगी, क्योंकि पहले हम देख रहे थे कि ये 6200 के घरों में कारोबार करती हुई दिखाई दे रही थी ये कमोडिटी, अब कहीं जाकर 6400 के ऊपर इंटैक्ट हुई है और यहाँ पर स्टेबिलिटी है और दूसरा एक्सपायरी जो थी वो हो चुकी है।
जी
तो अब मुझे लगता है कि यहाँ से कीमतों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि अदर एडिबल oil पैक के अंदर थोड़ा बहुत उठापटक का माहौल देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से इसकी कीमतें भी एक रेंज में हो गई हैं। लेकिन ओवरऑल ट्रेंड देखा जाए तो पॉजिटिव है। कैस्टर की डिमांड अच्छी खासी निकलती हुई दिखाई दे रही है और आगे चलकर मुझे लगता है कि इसके भाव जो है कोई बड़ी बात नहीं है, आपको 6800 से 7000 के बीच दिसंबर वायदा देखने को मिले। लेकिन फिलहाल जो नवंबर वायदा की बात करें तो 6500 के ऊपर की अगर सस्टेनेबिलिटी आ जाती है तो 6600 से 6800 के स्तर इसमें भी देखने को मिल सकते हैं।
जी, ये रूपा जी, देख रहे हैं कि बिनौला खल भी अब 2400 से धीरे धीरे लुढ़कता हुआ नजर आ रहा है। आपको क्या लगता है जिस हिसाब से बिनौला खल इस समय 2411 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, तो क्या आने वाले कारोबारी सप्ताह में ये गिरावट और ज्यादा गहरा सकती है और बिनौला खल नीचे में 2300 और 2200 के लेवल्स पर भी कारोबार करता हुआ नजर आ पाएगा?
देखिए अखिलेश, बिनौला खल अभी नीचे में मैंने कहा था कि अगर 2400 के आसपास सपोर्ट ले सकता है और 2400 पे अगर ये बाउंस बैक आ गया तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, अदरवाइज यहाँ से अगर लुढ़कता है तो 2360 तक एक बार नीचे जा सकता है। तो आज इंटरडे में थोड़ा बहुत करेक्शन जो है वो दिखाई दे रहा है, हो सकता है कि ये 2400 का स्तर आज तोड़ दे। अभी फिलहाल ये 2405 को सस्टेन किए हुए है। अगर हम देखें दिसंबर वायदा, और तो मुझे लगता है कि दिसंबर वायदा जो है अगर 2400 के नीचे लुढ़क जाता है तो एक बार 2360 तक जा सकता है नीचे, वहां से एक बार सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है। अभी ये कमोडिटी करेक्शन में है, वेट करें, जितना नीचे जाती है उस नीचे जाने पर इसमें बाइंग करके चला जा सकता है।
जी, ये रूपा जी, नजर डालें अगर मसाला कॉम्प्लेक्स की ओर तो देख रहे हैं कि धनिया और जीरा, हालांकि हल्दी में कुछ हल्की सी नरमी देखने को मिल रही है, हल्दी में ज़्यादा उठापटक है, लेकिन देख रहे हैं कि जीरा और धनिया लगातार तेजी की ओर है। धनिया 8000 के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है और जीरा 14,500 के ऊपर सस्टेन हो रखा है। आपको क्या लगता है कि आने वाले दिनों में जीरा 15,000 और धनिया 8500 का लेवल दिखला पाएगा?
देखिए, त्योहारी सीजन की अगर मांग पिकअप होती है तो उसके चलते ये लेवल्स जो है वो देखने को मिल सकते हैं। धनिया 8500 तक भी जा सकता है और जीरा 15,000 कोई बहुत दूर लेवल नहीं है ये वाले, तो हो सकता है कि ये लेवल्स देखने को मिले, लेकिन रुक रुक के बाजार जो है वो तेज होते हुए दिखाई दे सकते हैं। कोई बहुत ज्यादा अभी फिलहाल इसके अंदर मूवमेंट आती हुई हमें दिखाई नहीं दे रही है। मुझे लगता है कि इसके अंदर अभी फिलहाल जो है मार्केट जो है वो रेंज बाउंड रह सकती है। 14,000 से लेकर 15,000 मैक्सिमम जीरे में तेजी है और धनिया की बात करें तो 8200 से लेकर 8,000 से लेकर 8500 तक एक बार ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन अभी फिलहाल मुझे बहुत ज्यादा इसमें तेजी दिखाई नहीं देती है। अगर तेजी आएगी भी तो थोड़ी थोड़ी रुक रुक कर तेजी बनती हुई दिखाई दे सकती है।
जी, ये से रूपा जी अगर बात करें ग्वार कॉम्प्लेक्स की तो देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड के अंदर 2-2% की करेक्शन बनती हुई नजर आ रही है। देख रहे हैं कि ग्वार गम 12,000 से नीचे लुढ़क चुका है, 11,700 के घरों में कारोबार कर रहा है और ग्वार सीड 6300 के घरों में। अब आपको यहाँ से क्या लगता है, ये जो प्रॉफिट बुकिंग बनी है कि यहाँ से एक बार फिर से ग्वार गम और ग्वार सीड तेजी पकड़ेंगे या फिर प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी और ज्यादा गहराएगी?
देखिए, ग्वारगम और ग्वार सीड में अभी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग जो है वो देखने को जरूर मिल रही है। ऊपरी स्तरों से करेक्शन है, लेकिन अखिलेश इसमें भी तेजी का ही रुझान है। अभी ट्रेंड काफी पॉजिटिव है। आप देखिए लगातार बाजार 11,000 के ऊपर सस्टेन है और सीड की बात करें तो सीड भी 6300 मतलब 6,000 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी है। तो मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज्यादा इसमें गिरावट की उम्मीद है। अभी फिलहाल मुझे लगता है कि ग्वार के अंदर तेजी बनती हुई दिखाई दे सकती है। ग्वार गम और ग्वार सीड की अगर बात करें तो गम आने वाले दिनों में जैसे कि मुझे लगता है कि 12,000 के ऊपर हमने इसको हाई लगते हुए देख लिया है, 13,000 के ऊपर निकल सकता है। वहीं सीड की बात करें तो 6500 के बाद 6800 से लेकर 7,000 के स्तर सीड भी दिखा सकता है। और लंबा टारगेट ग्वार का देखें तो 13,000 से 15,000 के स्तर गम छूती हुई दिखाई दे सकती है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ट्रेंड काफी पॉजिटिव है, अभी इनके अंदर खरीदारी करके चला जा सकता है।
जी, ये से रूपा जी आपका खाद्य तेलों पर क्या व्यू रहेगा? देख रहे हैं कि खाद्य तेलों में सरकार काफ़ी ज़्यादा कदम उठा चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी बाजारों में जो खाद्य तेल है वो उसी दाम पर मिल रहा है, कुछ ज़्यादा राहत मिलती हुई नज़र नहीं आई है। और ये सरकार ने पहली बार नहीं किया है जब खाद्य तेलों के ऊपर कोई कदम उठाया हो, लेकिन उसके बावजूद भी देख रहे हैं कि 5-7 रुपए की हल्की सी गिरावट है मार्केट के अंदर, लेकिन उपभोक्ताओं का अभी भी उसी दाम पर खरीदना पड़ रहा है। तो आपका क्या कहना है खाद्य तेलों के ऊपर?
देखिए, खाद्य तेलों के ऊपर यहाँ पर अगर देखा जाए तो हाजिर बाजारों में और वायदा बाजारों में करेक्शन आई है, लेकिन आपकी ये बात बिल्कुल सही है कि रिटेल के अंदर अभी फिलहाल प्राइसेस के अंदर कोई भी चेंजेस जो है होते हुए दिखाई नहीं दिए हैं। और अभी देखा जाए तो देखिए इंटरनेशनल markets का अगर थोड़ा सा सिनेरियो देखें तो पाम तेल जो है वो अपने रिकॉर्ड हाई पर अभी फिलहाल कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि डोमेस्टिक मार्केट में प्राइसेस लुढ़के हैं, लेकिन international markets में खाने के तेलों में खासकर पाम में जोरदार तेजी देखने को मिली है।
जी
पाम oil फ्यूचर अपनी रिकॉर्ड हाई पर देखने को मिल रहा है। और अगर देखा जाए तो बीएमडी पर भाव यानी कि बुरसा मलेशिया के ऊपर इसका भाव 5300 रिंगिट के पार जा चुका है। तो मलेशिया के अंदर पाम फ्यूचर अपनी रिकॉर्ड स्तर पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर देखा जाए तो ग्लोबल डिमांड में सुधार से दरअसल जो खाने के तेल है वहां पर तेजी देखने को मिली है। भारत में ड्यूटी खत्म करने से कीमतों को भी international markets में सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दिया है। तो international markets तेज हुए हैं, उसके अंदर लगातार तेजी देखने को मिल रही है। मलेशिया में प्रोडक्शन कम है जिससे पाम की कीमतों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन हमारे यहाँ डोमेस्टिक मार्केट में कीमतें जो है वो जो गिरावट की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही हैं। फिलहाल मुझे लगता है कि अगर खाद्य तेलों की बात की जाए तो अब इनमें तेजी का रुझान नहीं बनता। अभी फिलहाल जो भी बाउंस बैक आता है, अगर छुटमुट कोई भी खरीदारी देखने को मिलती है, बाजारों में रिकवरी आती है त्योहारी सीजन के चलते, तो मेरे हिसाब से खाद्य तेलों से पोजीशन एग्जिट करनी चाहिए। अब आने वाले दिनों में ग्वार एक ऐसी कमोडिटी हो सकती है जो आपको अच्छा रिटर्न देती हुई दिखाई दे।
जी बहुत बहुत शुक्रिया रूपा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए। तो जैसे कि रूपा जी ने बताया कि खाद्य तेलों में अभी ये ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे कि हाजिर बाज़ारों में जो कीमतें हैं और ये जो वायदा बाज़ार में जो कीमतें हैं उनमें अभी उठापटक का माहौल जारी रह सकता है वायदा में और हाजिर में खाद्य तेलों की कीमतों में। उपभोक्ताओं का भी कुछ राहत नहीं मिलती दिखाई दे रही है सरकार के कदम उठाने के बावजूद भी। और रूपा जी के अनुसार ग्वार एक ऐसी कमोडिटी है जो आगे भी आपको मुनाफा दिलाती हुई नज़र आ सकती है। फिलहाल सिलसिला बाजार का मैं बस इतना ही। नमस्कार।